विश्वकर्मा कॉलोनी पिंजौर की पीड़िता की पुलिस कमिश्नर से शिकायत। प्यार के जाल में फंसाकर धोखाधड़ी करने 35 लाख रुपए हड़पने, दहेज के लिए तंग करने, जाति सूचक शब्द कहने व अन्य आरोपों की शिकायत। पिंजौर पुलिस ने मामला दर्ज किया। वीरवार को पिंजौर पुलिस सूत्रों के अनुसार विश्वकर्मा कॉलोनी पिंजौर की रहने वाली एक पीड़ित महिला ने पंचकुला पुलिस आयुक्त के माध्यम से पिंजौर पुलिस में शिकायत दर्ज कराई है कि ससुराल पक्ष के पति, ससुर, सास, पाँच नंदे, जीजा के खिलाफ शिकायत में आरोप लगाया कि उसे जाति सूचक शब्द कहने, गालियाँ देने, मारने पीटने, दहेज के लिए तंग करने और धीरे धीरे कर उसके 35 लाख रुपए लेने के आरोप में पिंजौर पुलिस ने ससुराल पक्ष के खिलाफ विभिन्न धाराओं के तहत मामला दर्ज कर जांच पड़ताल का काम शुरू कर दिया है। पिंजौर पुलिस के मुताबिक पीड़ित महिला का कहना है कि उसकी दोस्ती फेसबुक के माध्यम से हुई थी और आरोपी पति ने दोस्ती के जाल में फंसाकर 20 लाख रुपए बिजनेस चलाने के लिए बिजनेस पार्टनर बनाने के नाम पर लिए थे, क्योंकि उनकी माता कालका रेलवे में कार्यरत थी। 16 लाख रुपयों की एफडी, कुछ सेविंग और सैलरी का सारा पैसा धीरे धीरे जाल में फंसाकर हड़प लिया था। इसके अलावा शादी का झांसा देकर उसे गोल्ड की चैन, दो सोने की अंगूठी भी ले ली थी, जबकि आरोपी पति की मां ने उससे 20 लाख रुपए की डिमांड की थी और शादी की बात कहने को कहा था। इस तरह से उसके पति ने उसे शादी भी लुक छिप कर कर ली थी, जिसका उनके घर वालों को बिल्कुल भी पता नहीं था। पीड़िता का आरोप है कि शादी के बाद उसके पति ने दूरियां बनानी शुरू कर दी थी। पीड़ित महिला का आरोप है कि उसके पति ने धीरे धीरे करके उससे पैंतीस लाख रुपए की राशि ले ली थी, जिसका सारा रिकॉर्ड उनके पास है। इस तरह से उसके परिजनों ने उसके साथ गाली गलौज करना, मारपीट करना शुरू कर दिया था और इस तरह से बात बढ़ती चली गई और मामला पंचकुला कोर्ट में चला गया। पिंजौर पुलिस ने विभिन्न धाराओं के तहत शिकायत के आधार पर ससुराल पक्ष के खिलाफ विभिन्न धाराओं के तहत मामला दर्ज कर जांच का काम शुरू कर दिया है। पिंजौर पुलिस जांच पड़ताल कर रही है।